Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है jai hind reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही मज़ेदार वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे एक ऐसी लड़की को जिनका ताल्लुक तो Pakistan से है पर उनको पाकिस्तानी होने पे शर्म आती है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Lubna Zaidi की, जो है तो पाकिस्तानी मूल की पर वो यूके में रहती हैं। और इस वीडियो में आप देखेंगे खुद Lubna Zaidi कैसे पाकिस्तानियों को एक्सपोज करेंगे। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
आज एक दफ़ा फिर हम ये जानेंगे कि यूरोप के अंदर जो सिचुएशन जिस तरह की बनी हुई है और Pakistan के अंदर ख़ास तौर पर जो मुसलमान हैं उसको लेकर बहुत परेशान है कि जी वहाँ पर मुसलमानों के साथ इम्तियाज़ी रवैया रखा जा रहा है, वहाँ पर मसाजिद के ऊपर हमले हो रहे हैं, वहाँ पर उनके जो स्कॉलर्स हैं उनको गिरफ़्तार किया जा रहा है और वहाँ पर जो बाकी भी जो पाकिस्तानी हैं या दीगर जो एशियाई ममालिक के जो मुसलमान हैं उनके साथ कुछ इम्तियाज़ी सलूक वहाँ पर किया जा रहा है। इसमें कितनी हकीकत है और अगर ऐसे हो भी रहा तो उसके पीछे क्या रीज़न क्या है, वजूहात क्या है?
देखिए, यहाँ पर यूके में हर इंसान को अपॉर्चुनिटीज़ दी गई हैं, हर इंसान को बाहें खोल के इनवाइट करा गया है। इस वजह से नहीं कि यहाँ पर जो लोग आएँ, वो गंद मचाएँ। तो ऑफ़ कोर्स जिन लोगों को पकड़ा जा रहा है, वो वो इसी इसी वजह से पकड़ा जा रहा है क्योंकि उन्होंने अच्छे काम नहीं करे भई। तो यहाँ पर ना किसी गवर्नमेंट के पास ना फ़ालतू वक़्त है, ना फ़ालतू टाइम है कि लोगों को ऐसे खामख़ाह में पक पकड़ें। यहाँ पर रिसोर्सेज़ लिमिटेड हैं और ऑफ़ कोर्स अगर लोगों को पकड़ा जा रहा है और वो मुस्लिम हैं हो हैं और पाकिस्तानी बैकग्राउंड से आते हैं, तो इस वजह से पकड़ा गया कि उन्होंने कुछ गलत काम करा है। अनफॉर्चुनेटली क्या होता है कि जब पकड़ा जाता है कोई पाकिस्तानी या मुसलमान, तो हमेशा लोग यही बोलते हैं यार हमें इसलिए पकड़ा गया कि या इस इंसान को इसलिए पकड़ा गया क्योंकि पाकिस्तानी है या मुसलमान है और लोग भूल जाते हैं कि ऐसे कोई पकड़ता नहीं है किसी को, कुछ करा होगा तो पकड़ा पकड़े जा रहे हैं। तो अ, अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तानी लोग उस चीज़ पे फ़ोकस नहीं करते हैं यार ख़राब लोगों को प पकड़ा, बस ये बोलते हैं यार ये मुसलमान था इस वजह से। तो आप लोगों को यानी अकाउंटेबिलिटी और थोड़ी-सी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी ना कि कुछ करा होगा तो अ, पकड़ा जा रहा है एंड थोड़ी-सी उर्दू सिंपल इस्तेमाल करेगा क्योंकि कुछ लफ्ज़ आपने जो इस्तेमाल करे मुझे पता नहीं उसका मी मीनिंग क्या है। तो जो मुझे समझ में आ रहा है उस वो सोच के वो उस पे मैं जवाब दे रही हूँ क्योंकि मुझे मेरी ऐसे लगता है कि मेरी उर्दू अच्छी है मगर सिंपल उर्दू अच्छी है अ, कॉम्प्लिकेटेड वर्ड्स नहीं आते मुझे।
<laughs> जी, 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 जी।
<laughs>
<laughs> अब मेरे कहने का मतलब ये था कि उनके साथ जो बिहेवियर है बाकी वहाँ के जो लोकल लोग हैं, उनका उन वो कैसा है?
यस।
वो एक नॉर्मल जैसे बाकी सिटीज़न के साथ होता है वैसे ही होता है या मुस्लिम और पाकिस्तानी के साथ वो कुछ अलग से डिफरेंट उनका बिहेवियर होता है?
देखिए, अगर मुसलमान और पाकिस्तानी लोग नॉर्मल बिहेवियर खुद रखेंगे, तो उनके साथ लोग नॉर्मल बिहेव करेंगे।
हुँ।
अगर आप अजीब-अजीब हरकतें खुद करेंगे, तो फिर आप कैसे स- अ, एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि दूसरा इंसान आपको अच्छे तरीके से बिहेव करेगा?
हुँ।
मुझे तो कोई मसला नहीं हो हुआ भई यूके में रहने में।
हुँ।
अ, तो अगर आप पढ़े-लिखे होंगे, अगर आप आपकी हरकतें सुल- सुलझी हुई होंगी अ, लोगों को खुशी होगी आप- आपसे मिलने अ अ, मिलके और आपसे बात करके, तो लोग खामख़ाह में आपसे पीछे क्यों हटेंगे? लोग ज़्यादातर उन लोगों से पीछे हटते हैं जो अजीब-अजीब बातें करते हैं अ, हरकतें उनकी अजीब होती हैं, कपड़े अजीब से होते हैं, अंग्रेज़ी बोलने नहीं आती।
हुँ।
ये सब चीज़ें मैं पहले भी आपके चैनल पे बोल चुकी हूँ।
हुँ।
तो ऐसे इंसान से लोग भागते हैं यहाँ पर क्योंकि उनको समझ में नहीं आता कि भई कि इस इंसान के अंदर भई कॉमन सेंस है भी कि नहीं? क्या हम कुछ बोल पाएँगे इसके साथ कि नहीं, अंग्रेज़ी आती है कि नहीं?
हुँ।
अंग्रेज़ी आती भी है तो इसका दिमाग अ, इतना नैरो माइंडेड हो कि जो हम नॉर्मल बातें कर रहे हों, उनको समझ में नहीं आ रही है।
हुँ।
अ, पाकिस्तानी कम्युनिटी में अच्छे भी लोग हैं यूके में जो पढ़ लिख लिख के काबिल बने हैं, मगर ज़्यादातर लोगों के बारे में ऐसा बोल नहीं सकते। वजह यही है कि जब आप अपने पाकिस्तानी लोगों के बीच में रहेंगे, मुसलमान लोगों के बीच में रहेंगे, तो आपका दिमाग खुलेगा नहीं। बहुत बंद-बंद दिमाग होता है। अनफॉर्चुनेटली ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो मुसलमान अपने आप को बोलते हैं या पाकिस्तानी अपने आप को बोलते हैं और खुद फ़ैसला करते हैं यूके में आने का या बाहर के मुल्क में जाने का और फिर यहाँ पर आके लोगों को काफ़िर, कुफ़र, मुनाफ़िक इस टाइप की अजीब-अजीब अ, लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं। मुझे समझ में नहीं आता ये लोग यहाँ कर क्या रहे हैं भई? अगर आप लोगों को काफ़िरों के बीच में रहना इतना बुरा आप लोग समझते हैं, तो फिर यहाँ क्यों आए हैं आप लोग? तो अभी भी जिस लेडी का मैंने अभी अपने चैनल पे इंटरव्यू करा, वो यही बोल रही थी कि लोग यहाँ खुद आ रहे हैं, फिर हमसे मिलना नहीं चाह रहे हैं क्योंकि हमें काफ़िर बोल रहे हैं भई।
हुँ।
तो वो कन्फ्यूज़ हो रहे हैं ना कि अगर हम इतने बुरे हैं, आप यहाँ आ क्यों रहे हैं? और अगर आप आ रहे हैं तो फिर हमसे मिल के रहें।
बिल्कुल।
अगर आप हमसे तमीज़ से बात करेंगे तो हमें आपसे कोई मसला नहीं है।
हुँ।
ए- ए- अ, ऐसा नहीं कि अंग्रेज़ों को हम लो कि मुसलमानों से मसला है या पाकिस्तानियों से मसला है, किसी के पास इतना फ़ालतू टाइम यूके में ही सब काफ़ी बिज़ी हैं।
हुँ।
आपने सुना होगा कि बाहर की जो ज़िंदगी है बहुत बिज़ी होती है।
हुँ। हुँ।
पूरा टाइम इंसान के साँस लेने की भी जगह नहीं इस टाइम नहीं मिलता एक्चुअली। यहाँ पर किसी के पास भी फ़ालतू टाइम नहीं है कि किसी को अटैक करे। यहाँ पर अगर लोग नाराज़ हैं पाकिस्तानियों से या मुसलमानों से, वो इस वजह से क्योंकि वो सोचते हैं कि यार इतने कुछ ख़राब-ख़राब और बहुत बुरे-बुरे लोग निकल रहे हैं इस कम्युनिटी से जो काफ़ी गलत-गलत चीज़ें अपने बच्चों को भी सिखा रहे हैं। मगर इन क- इन लोगों में से एक भी ऐसा बंदा नहीं है जो लोगों को मना करे या सही राह दिखाए कि भई आप गलत कर रहे हैं, सुधर जाएँ।
हुँ।
तो उनको लगता है हम सब ऐसे हैं भई।
तो रिस्पॉन्सिबिलिटी हाँ जी, नहीं बोले।
अच्छा एक चीज़ मैं आप सॉरी मैं इंटरप्ट कर रहा हूँ कि Pakistan में तो चलो माना कि यहाँ पर हम मदरसे की तालीम है, एजुकेशन जो है मदरसों के अंदर हासिल करते हैं और यहाँ पर जो एक माहौल ऐसा बना हुआ है कि वो एक टिपिकल माइंडसेट के लोग जो हैं वो ज़्यादातर होते हैं Pakistan के अंदर।
जी।
लेकिन अगर यूके की बात की जाए तो ये तो एक जो है फ्री सोसाइटी है, ओपन माइंडेड लोग हैं। तो यहाँ पर जाकर पाकिस्तानियों का जो एक ज़हन बना होता है वो चेंज नहीं होता। तो वहाँ पर कुछ लोग ऐसे पाकिस्तानी नहीं है प्रोग्रेसिव किस्म के पाकिस्तानी जो इन लोगों को बता सके कि भाई आपने यहाँ पर इस तरीके से रहना है, जैसे आप आप हैं, खुद आप हैं। तो इस तरह के लोग नहीं है यहाँ पे ज़्यादा।
ज़्यादा नहीं है अ, और ज़रूरी है कि जो हैं वो जागें अब और बोलना शुरू करें।
हुँ।
तो मेरे चैनल के थ्रू मैं यही करती हूँ कि लोगों को मैं एनकरेज करती हूँ, बोलती हूँ यार अगर आप अच्छे इंसान हैं, अगर आप अ, अच्छा इमेज चाहते हैं कि मुसलमानों का हो, स्पेशली पाकिस्तानियों का, अगर आप चाहते हैं अच्छा इमेज हो तो मेरे चैनल को भी सपोर्ट करें और अपनी आवाज़ उठाएँ क्योंकि अ, अगर आप आवाज़ नहीं उठाएँगे तो बाकी के जो कंप्लीटली जाहिल लोग हैं वो अपनी हरकतें जाहिलाना करते रहेंगे और हम लोगों को बदनाम करते रहेंगे।
हुँ।
तो बहुत ज़रूरी है कि लोग अप अपनी आवाज़ उठाएँ और मैं शुक्र करती हूँ thank God अल्लाह का कि ऑब्वियसली लोग मेरे चैनल पे आ रहे हैं, जो अच्छे लोग हैं, जो अच्छे मुसलमान हैं, जो अच्छे पाकिस्तानी हैं, तो वो अ, आवाज़ उठा रहे हैं, तो उससे लोगों को पत, कुछ पता चला कि नहीं भई इनके अभी अच्छे भी लोग होते हैं, अभी अब ये लोग आ रहे हैं। अ, मगर जितने अभी लोग आए हैं, अच्छी बात है कि मेरे चैनल पे आ रहे हैं और अच्छी-अच्छी बातें कर रहे हैं, मगर और भी लोगों का ज़रूरी ज़्यादातर कौम और अवाम जाहिल है और आपने सही बोला कि Pakistan में चलो समझ में आ जा सकता है कि लोग मद्रासी की एजुकेशन है, मगर बात थी कि इन्हीं जाहिल पाकिस्तानियों ने यूके और अमेरिका को में भी मदरसा बना लिया है और एजुकेशन गलत-गलत चीज़ें सिखाते हैं।
हुँ।
काफ़िर, हिंदू, मुस्लिम ये अजीब-अजीब अ, ब इस टाइप की ये ये सब अ, नफ़रत पैदा करने वाली बातें करने का मकसद क्या है?
हुँ।
इंसान को Pakistan के लोग इंसान क्यों नहीं समझते हैं? अल्लाह ने हम सबको बनाया। आप अल्लाह बोले या गॉड बोले या भगवान बोले, मेरे नज़र में आप जो क्रिएटर ऑफ the universe है, आप उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मैं अल्लाह बोलूँ या गॉड बोलूँ। कभी-कभार जैसे मैंने कभी किसी मुसलमान या पाकिस्तानी से बात करी हो हो और मैंने गॉड बोला हो कि thank God, मुझे लोग टो टोका पाकिस्तानियों ने, तुम thank God क्यों बोल रहे हो? गॉड क्या होता है? अल्लाह बोलो। लाइक इतनी स्टूपिड सोच, इतनी इतना सा दिमाग कि भले आप गॉड बोले या अल्लाह बोले, गॉड को पता है मैं अल्लाह को पता है भई मैं गॉड बोलूँ या अल्लाह बोलूँ, अगर अल अगर गॉड एक ही है, तो गॉड के बारे में बात कर रही हूँ ना मैं।
हुँ। जी।
लाइक इतनी स्टूपिड छोटी-छोटी चीज़ें।
बिल्कुल।
ए ज ऐसे जाहिलाना बातें कि अ, लोग भाग रहे हैं उल्टा, बल्कि ऐसे-ऐसे लोग मुझ ने मुझे कॉन्टैक्ट करा जो मुसलमान होते थे।
हुँ।
और अब बोलते हैं हम सॉरी इस मज़हब को हम अ, फ़ॉलो नहीं कर सकते हैं क्योंकि जिस तरीके से आज के जाहिलाना तरीके से बहुत सारे मुसलमान फ़ॉलो कर रहे हैं, उस वजह से हम इन चीज़ों में हिस्सा नहीं ले सकते।
हुँ।
तो मैं ये लोगों को बोलना चाहती हूँ कि आप लोग खुद जो लोग हैं, जो खुद जो दूसरे मुसलमान हैं, उनको आप अ डिस्करेज कर रहे हैं हाँ, नहीं गुंजा नहीं स्पेस भी दें और समझें कि आपकी जो हरकतें हैं को मैं अगर कोई मज़हब फ़ॉलो करूँ, मैं इस वजह से फ़ॉलो करना चाहूँगी कि मैं अच्छी इंसान बनना चाहती हूँ।
गुंजाइश दें उनको, उनको गुंजाइश दें, स्पेस दें उन्हें थोड़ी-सी। हुँ।
इस वजह से नहीं कि मैं अपने दिल में नफ़रत ल रखूँ दूसरे लोगों के लिए जो दुनिया में आए हैं।
हुँ।
अल्लाह ने हम सबको बनाया हुआ है।
हुँ।
अब हिंदू बोलें या क्रिश्चियन बोलें, अगर मैं हिंदू फैमिली में पैदा होती मैं हो होती मैं हिंदू होती, आप भी अगर क्रिश्चियन फैमिली में पैदा होते, आप क्रिश्चियन होते, हमने किसी ने डिसाइड नहीं करा है। अगर आप लोगों को बहुत बड़ी गलतफ़हमी है कि सिर्फ़ अल्लाह मुसलमानों को पसंद करता है और प पूरी जो बाकी की जो दुनिया है जितनी इतनी-इतनी बिलियन पॉपुलेशन है और गॉड ने सबको छोड़ा हुआ है, परवाह नहीं करता, ये स्टूपिड सोच है कंप्लीटली।
हुँ।
मुझे ये लगता है कि हर चीज़ टेस्ट है अ, गॉड के तरफ से और एक्चुअली अल्लाह जो है हमें अम आज़मा रहे हैं कि जो दूसरे लोग हैं, दूसरे मज़हब के हम उनसे कैसे बर्ताव रखते हैं।
हुँ।
हम क्या अपनी दिल में नफ़रत रखते हैं या किसी का रंग हमसे अलग है, कोई रेस बोलते हैं उसको क काला हो या अंग्रेज़ हो, काला हो, गोरा हो या चाइनीज़ हो या जो भी हो या किसी का मज़हब आपसे अलग है या जो भी आप औरत हैं और द दूसरा इंसान आदमी है, जेंडर को लेके, तो मैं ये समझती हूँ कि ये गॉड की तरफ से ये ये जो हमारे अंदर डिफरेंसेस हैं, ये एक्चुअली हमारा टेस्ट है, आज़ आज़माइश है हमारी, कि यार हम कैसे डील करते हैं, हम क्या नफ़रत रखते हैं दिल में या हम प्यार अ, रखते हैं।
हुँ। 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 हुँ।
तो मैं I am sorry कोई भी मज़हब को फ़ॉलो अगर मैं करूँगी, तो वो हमेशा प्यार के अ, तरफ से करूँगी और मैं इंसानों को देखती हूँ, मैं लोगों के मज़हब को नहीं देखती हूँ। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने आप को पाकिस्तानी और मुसलमान बोलते हैं, बहुत बहुत गंदे-गंदे काम करते हैं और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो हिंदू हैं, क्रिश्चियन हैं, जो अच्छे-अच्छे काम करते हैं।
हुँ।
तो मैं क्या इंसान को देखूँ या मैं मज़हब और इन चीज़ों को देखूँ? मेरी कोई बिज़नेस नहीं है किसी और के मज़हब क्या है।
हुँ।
अ, अब कोई हिंदू फैमिली में पैदा हुआ या क्रिश्चियन फैमिली में या जो भी, उससे मेरा क्या ताल्लुक है भई? मेरा एक अपना पर्सनल प्राइवेट कनेक्शन है गॉड के साथ, ठीक है? वो मैं उसके ऊपर मेरा फ़ोकस है और मैं मेरे फ़ोकस ये है कि मैं अपने बच्चों को अच्छी तरबियत दूँ।
हुँ।
अनफॉर्चुनेटली आपने सही खुद बोला कि अ, मद्रासी की एजुकेशन Pakistan में काफ़ी है और बात ये है कि जो Pakistan के जो माँ-बाप हैं, उन्होंने अपने बच्चों को छोड़ दिया है। उनको कोई होश नहीं कि बच्चे सीख क्या रहे हैं। You know मदरासे में अ, पैदा करके फेंक दिया, छोड़ दिया।
हुँ।
अरे भई क्या सिखा रहे हैं? कुछ अच्छे मदरासे भी होते हैं जो अच्छी चीज़ें सिखाते हैं, मगर बहुत सारे ऐसी भी जगह हैं जो सही चीज़ें नहीं सिखा रही। तो आप आप लोगों को बुरा नहीं लगता कि आपके बच्चों को गलत चीज़ें सिखाई जा रही हैं?
हुँ।
तो ये ध्यान देना पड़ता है, मगर बात ये है जब माँ-बाप खुद जाहिल हैं, जब माँ-बाप को खुद होश नहीं है, तो अपने बच्चों को क्या सिखाएँगे? You know it's really horrible, it's horrible.
बिल्कुल।
दोस्तों, आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Lubna Zaidi का ये पूरा इंटरव्यू और उनकी बातें और उनके विचार आपको काफ़ी पसंद आए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके से लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी ज़बरदस्त और मज़ेदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।